हलो, गुड बॉर्निंग दोस्तों, 29 मार्च 2019 की प्रिलिम्स अब डिल्टर सेटीज में आपका स्वागत है सबसे पहले जो हमारे क्यूशन से वो डिसकस कर लेते हैं पहला जो क्यूशन है वो यहाँ पे है नोटम को इलिटेड क्यूशन में हमें 2 स्ठेडमेंट दिया गए है और हमें यहाँ पे क्रेक्ट इस्ठेडमेंट है वो इडनिटिफाई करना है पहला स्टेडमेंट नोटम के बारे में दिया गए है कि यह एक नोटिस है जिन्समें इंफॉर्मेशन होती है कि अगर आपोई भी एर्णोर्वी एस सेवीज कोई भी प्रोसीज हो उसके बारे में आपये एक्सपरेमेट कर रहे हैं उस को लेके उस भी आको गंसन्स जाता है साफश्थ यह कर रहा है कि है मेंदेटरी होता है कंडा हर देश Вас के लिए जो भी मुसाल करता है अब हमें बतायाना है कि correct statement कुन सा है तो यहाँ पे दोनों की दोनों statement है वो बिल्कुल सही है notum में वह एक notice है कि आप कोई भी country मालों की कोई experiment कर रही है तो उससे पहले उसको notice जारी करना होता है notum उसके बाद ही वो experiment हो गए रहा है वो कर सकती है तो इसका पहला option भी सही है दूसरा भी सही है अब यह news में क्यों था है इसको लेके भी आज में एक article है वो भी discuss करने वाले है next to article है वो है nota को related है none of the above क्यों लेके आपने election में देखा होगा जब भी वो UM होती है उसके ओपर एक nota का sign है वो लगावा होता है इसमें हमें तीन statement देखा है और correct statement पूछा है nota को लेखी पहला statement तो यहाँ पर यह कह रहा है कि nota इसका पहली भार use है वो 2013 के locks by election में किया गया था second statement यहाँ पर यह कह रहा है कि nota का जो symbol है वो ballot paper के नेच्छे एक blank होता है और उसमें cross का sign है वो लगावा होता है third statement यहाँ पर यह कह रहा है कि अगर nota को maximum vote मिल जाए और उसके बाद जो दूसरा कोई candidate है उसको अगर vote कम मिल रहे है तो अभी जो सबसे ज़्यदा vote के अगर बात के तो नोटा को लेके तो नोटा का जो पहली बार यूज है वो 2013 के locks by election में नहीं हो था state assembly election में इसका यूज है वो क्या गया था तो पहला statement यहाँ पर गले था वो अपने आपको हो जाता है बाकि second statement में वो बिल्कुल सही है कि ballot paper में इसका जो symbol है sign होता है जैसे कि congress का symbol है वो हाथ होता है bjb का symbol हो कमल होता है तो उसी तरीके से नोटा का symbol है वो होता है कि blank इस तरीका ग्रोस है वो लगावा होता है वो third statement भी विल्कुल सही है कि अगर नोटा को maximum vote मिल जाते है second and third statement है वो correct है next two question है वो भी नोटा को लेकी है इसमें ये पुछा गया है कि जो नोटा का option है वो कौन-कौन से election में available है पहला option आपके सामें लोकसभा, दूसरा राज्यसभा तीसरा state legislative assemblies और चोथा दिया गया state legislative council मलबगी पहला लोकसभा दूसरा राज्यसभा तीसरा कहा रहा है कि राज्यविधान सभा और विधान चोथा कहा रहा है कि राज्यविधान परिशद देखो जो नोटा का option है न वो एक तो लोकसभा के election में available होता है इसके साथी state के जो legislative assembly होती है वहाँ पर इसका option है वो available होता है राज्यसभा और state legislature council इन्हें के जो विधान परिशद होती है और जो राज्यसभा होती है इन दोनों में ही नोटा का option है वो available नहीं होता है तो यह चीज़ हमे धान में रकने के नोटा का option है वो लोक सभा और स्टेट की जो विधान सभा की एलेक्षन होते हैं उन्हीं में अविलेबल है ना कि बाकी और में तो इसका आंसर है वो यहाँ पर इसने पूछा है कि कहा होता है तो मतलब पहला और यहाँ पर तीस्ता है वो इसका आंसर हो जगा तो ए इसका करेक्ट आंसर है नेक्स्ट जो क्यूसन है वो है लो एरफ और्भीट को लगए इसमें फ़ला स्ट्मेन दियागा है कि लो एर्थ और्भीट है वो एर्थ को सेंटर ने लेक्ट चल ती है इसकी हائ Tea यह ऑर्भीट है वो अर्थ से लगबग 2000 क्लोंट्रेंट तक की रिज्ज तक Das जाती है second statement यहां पर यह कहा रहा है कि जो maximum जो man-made object है पर जो satellites हो गए रहा है और भी तरह कि object मान सकते है उस पेस में जो कि इंसान ने बेजे हैं वो low earth orbit में ही बेजे जाते हैं third statement यहां पर यहां पर कहा रहा है कि जो international space decision इन्हीं कि ISS है इसके साथ जो और भी important operations है वो यहां पर से बेजे गए हैं correct statement हम यहां पर identify यह वो करना है तो देखो low earth orbit है ना वो बिल्कुल सही है जिजिए होगी हमारी earth तो earth के उपर की तो maximum 2000 km तक की जो range होती है ना इस earth orbit को बोलते है basically इस earth orbit के निदर जो भी शटलेट भी जाएंगे जो भी project भज़े जा रहे है वो आएंगे low earth orbit में तो जो इंसान के दौरा maximum mission भज़े जाते है वो भज़े जाते है low earth orbit में और low earth orbit है उसमें manually वो शटलेट भज़े जाते हैं जो earth को object करेंगे इसके साथ climate वगरा कि इनकी study वगरा करनेंगे इन सब के लिए या फिर एक दूसरी कंट्री पर को निगरानी वगरा रके नियों जासुशी से हैं वो सारे missions हैं सारे सिटलेट हैं वो low earth orbit में भज़े जाते हैं मतलब पहला statement सही है दूसरा भी आपने आप सही है हो गया है तीसरा भी बिल्कुल सही है कि जो international space station है निकी ISS है वो भी इसी orbit में भेजा गया है वो इसी जो इसी orbit से operation है वो कर रहा है तो इस काम सुर जगा डी पहला दूसरा तीसरा तीनों के तीनों भी सही है नेक्स जो क्यूशन है वो है global energy transition index 2019 है वो किसके द्वारा publish किया गया है देखो जो global energy transition index 2019 है वो अभी recently publish किया गया था world economic form डबलू इए एफ तो यह हमें ध्यान में रखना है चलो आप यह बताए कि इंडिया में एक एससे report आती है कि एससे report publish कि जाती है इंडिया में वो कौन publish करता है इंडिया की जो अब देखते हैं आज यह हमारे कुछ आर्टिकल पहला जो आर्टिकल हो है हम्प बैड हम्प बैड मसीर को लेकि तको यह एक फिसकी पर जाती है जो इस तरह की ही दिखती है towards कि मापको बताओं कि मसीर जो मसीर जो सी मांदा करए सदे फिसकी पर जाती है यह हमप बैड चैणों यह केवल और केवल इंडिया में ही पहेजाती यह आपको ध्यान में रखना है ओल और वर्ड में यह जो स्पीसिज है हम बैग्ड वाली यहीं पहे जाती है बाकी मसीर पहे जाती है वो तो और जगर भी पहे जाती है बड़ जो हम बैग्ड मसीर हैना वो सिर्फ इंडिया के कावरी रिवर बैसन में पहे जाती है कावरी रि यह हो जाता है कि यह river होगी और इसके आस पास के जो की सायक नदिय है उन सब को मिला के complete उसको पेसिन कहा जाता है इसके साथ ही बाइन बाती है कि देखो अभी आपको बता कि कावरी रिवर और इसके आस पास के area में काफी सारे डेम प्रोजेक्ट है वो चल रहे है तो इसके जैसे जो फिस्की पर जाती है काफी तेजी से लुपत है वो होती जा रही है और जो महिसीर सी जो यह हम बैक्ट पर जाती है फिस्की यह सबसे बड़ी पर जाती है यह सबसे बड़ी स्पेसिज है मसीर स्पेसिज में मतलब मसीर पर जाती है उसका नाम है मसीर बैक्ट हम ब हो चुकी है में इसका क्या है maximum कि तक उसका तो नेचुल हैब टेटर वो खतम होता जा रहा है क्यों कि जगह जगह पर डेम बनाय जा रहे हैं तो उसके वजह से कहिने के पानी का फूल है उसको परभावित क्या जा रहा है या फिर डिफ प्रोरेस्टेस्ट्रेशन हो रहा है नंबार काभिणी भाटण है, जो काभिणी बावानी डियोन Kevin Durant की बेसिन है, करनाट का पर होता मिला हे द्रभाड वाले एडिया में। יह आपको धान में रखना है। इसको मैं लिए water of tiger, Tiger of water के नाम से भी जानते हैं। यह भी धान में रखना कि Tiger of Water कौन सी मसली की पज़ाती है, वो है मैसीड, तो यह उसको लोगे कुछ चोटे फेक्ट थे, Next जो आर्टिकल है, वो है Mission सक्ति को लेके, Context देखो यह है कि अब भी इस रो है, उसके द्वारा Mission सक्ति को successfully मतलब उते से Conduct है या Experimental Done किया गया है, देखो यह Mission सक्ति है ना, इसका मोटो यह था कि जो Space के अंदर जो सेटलाइट होते हैं या फिर कोई भी ऑबज़ेक्ट हो, ध्यान रखना Space के अंदर कोई भी ऑबज़ेक्ट हो, उसको Earth से सूट हो क्या जाज़ा, मतलब धरातल से लेके और Space के अंदर कोई भी सेटलाइट या कोई भी ऑबज़ेक्ट हो कुछ भी हो सकता है, उसको सूट करने के लिए Experiment हो क्या गया, ताकि निसाना सही सकतिक हो लग सके, जो कि मैं लिए Low Earth Orbit में हूँ, तो Low Earth Orbit अभी हमने डिसकस भी किती, तो Low Earth Orbit है नहीं कि 2000 किलोमेटर तक की रेंज वाली जो Orbit है एर्थ की सर्फेट से, उसके अंदर जो भी कोई मिसायल, जो भी कोई मिसायल को खतम करना हो, या फिर कोई सेटलेक्ट को खतम करना हो, या फिर कोई भी ऑबज़ेक्ट है, उसको टागेट बनाना हो, तो उसके लिए मिसन सकती है, इसको भी सक्सेस्फुली टेस्ट करियागा है, यह भी ध्यान रखना यह है, इस और यहने की Indian Space Research Organization, और DRD, यहने की Defense Research and Development Organization, इन दोनों का जोइन्ट प्रोग्राम था, यह बहुत बहुत इंपोर्टन है, और इसको सक्सेस्फुली कंड़ेक्ट किया गया है, उडिसा के बालासोर रेंज से, तो यह भी ध्यान रखना बालासोर कहां पे, उडिसा के अंदर गया तो वहां से, इस experiment को successfully conduct है, वो क्या गया है, यह एक त्रिक्या का mission है, वो एक anti-satellite weapon का तरहे काम है, वो करेगा, मतलब इस space के अंदर कोई satellite है, उसको खतम करने के लिए, इसका भी use है, वो क्या गया है, तो यह धान में रहकना है, इंडिया का एक satellite था, इस space के अंदर के low earth orbit में, जो भी कोई काम नहीं कर रहा था, तो उसको भी target दुना के देखा गया, इस experiment को कि भी यह successfully हुआ है, यह नहीं हुआ है, तो भी इंडिया ने mission सक्षी को, mission सक्षी को successfully कर लिया है, तो उसकी को लेकिए news आई है, पहली बात तो है कि low earth orbit के अंदर, जो भी satellite है, जो भी कोई live satellite होगी, जो भी object होगा, उसको target किया जा सकता है, यह धनक ना कियो लो और कियो अभी तो low earth orbit का successful test है, वो क्या गया है, इसके साथ ही ISRO और DRDO दोनों का mission है, इससे anti-satellite mission या anti-satellite weapon के नाम से भी जान सकते हैं, इसका benefit क्या होगा, कि इंडिया है वो वर्थ की चोथी ऐसी country बन चुकी है, जिसके पास ऐसी most advanced technique है, ऐसी capabilities है, जो कि साथेसी रूप से इंडिया ने खुद build up है, को की है, अभी इंडिया भी इस list में सामिल हो चुका है, नेक्स ओ आर्टिकल है, वो है याँ पर country by country reports को लेगी, देखो context है कि इंडिया और US है, उन्होंने एक inter-governmental agreement for actions of country by country report है, वो अभी सैन है, वो क्या था, तो पहली चीज़ तो यह है, एक UPC पूछ सकती है recently, कि इंडिया ने किसके साथ है, country by country report के लेगी, अग्रिमेंट हो सैन किया, तो यह सैन किया इंडिया ने, USA के साथ, दूसरी बात, country by country report से फायदा क्या होगा, country by country report से फायदा है होगा, कि इंडिया और USA के जो भी MNCs काम कर रही है न, यह पता आपको काफी बाद text चोरी करती है, सही है वो best text erosion का method हो, या बहुत सारे message होते हैं, text की चोरी वगरा करने के, तो उसकी वज़ासे, कम दोनों ही देसों को काफी नुकसान हो जाता है, तो उन सबसे बचने के लिए, दोनों देसों ने इस टेप उठा है, कि भाई इस तरह की text चोरी वगरा ना हो, तो बेटरी है कि दोनों देसों की जो भी MNCs वगरा है, वो आपस में इस report के तुर, country by country reports है, इस के तुर डाटा सेर करेंगी, हर साल जिसे जो चोरी वगरा होती है, इसको गहीन की रोका जासके, तो यह दान रखना है कि जो MNC companies है, उनकी इंफोर्मिशन वो शेर की जाएगी, जिसे text के जो भी चोरी की जाती है, इनके दौरा, countrys के दौरा, जो companies के द्वारा उसको गेना की रोका जासके तो यह थी country by country report next जो article हुआ है ACM AM Turing Award को लेके है क्या देखो जो ACM Turing Award है ना इसको technology का Nobel भी खा जाता है तो पहला fact तो यही बन जाता है चोटा सा कि technology का Nobel किसे कौन से वार्ड को करते है वो खा जाता है यहाँ पर ACM Turing Award जो ACM Turing Award है यह मैंली दिया जाता है कि जिस परसन ने कोई भी computer sector में अपना एदित युगदान दिया हो बहुत ही अच्छा उन्होंने contribution दिया हो major technical उन्होंने को importance हो आसिल की हो computer के field में उनको यह Award है वो दिया जाता है और यह जो Award है वो B10 के एक mathematician थे जिनका नाम था यहाँ पर LM Turing उन्ही के नाम पर इस Award का नाम है वो रखा गया है तो अभी इसकी गोफना की गई है तो उसको लेकि news आई तो हमें पता होना जी है कि भाई से technology का nobel भी का जाता है तो देखो यह थी आज ही हमारी news तो फिलार की news इसकी में इतना है तो thank you thank you very much for discussion